हेलो दोस्तो मैं रहुला आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आर्जेरिक्स पे दोस्तो फाइनली MIA1 में जो ओरियो का बग फिक्स अपडेट आना स्टार्ट हो चुका है जसके आप यहाँ पर देखते हैं जनवरी 2018 का Android Home का अपडेट मेरा आया हुआ है और यहाँ पर इस अपडेट को आप कैसे ले सकते हैं अपने फोर में अगर आपके फोर में अभी तक नहीं आया है इस बारे में मैं बात करूँगा और मेरे चैनल पर एक giveaway चल रहा है विदाउट वेस्टिंग टाइम तो चलिए शुरू करता है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस लाल बटन को दबा कर सब्सक्राइब कर लिजेगा और साथ इस बेल का इकोल को दबाना मत बुलिएगा जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो के नोटिशन मिलते रहेंगे जो भी मैं नए अपलोड करूँगा तो फ्रेंट्स मैं आपको बता दूँ मेरा जो अपडेट आया है वो खुद बखुद नहीं आया है यहाँ पर मैंने फ्रेंट्स पर कुलिआट्स ऑड़ करके है यहाँ आप यहाँ पर स्टमारे नीचे की तरफ करना है और यहाँपर आपको गोगल प्रेंट्स यहाँ तो गोगल सर्विस ट्रेंब़र्ट्स भ्यग best मिलेगा और यह एक आपको क्लिक करने कीजेगा यहाँ पर Google Play Store के नीचे जो framework है उस पे क्लिक कर जाएगा क्लिक करनेक बाग यहाँ पर Storage पे क्लिक करना है और यहाँ पर बार बार आपको clear data और clear cache करते रहना है और अगर फिर भी नहीं हुआ तो आपको एक बार phone को restart करना है फिर जाकर clear data और clear cache करना है और आपको system update मिल जाएगा पर फ्रेंड मैं बोलूँगा आप इस process को मत किजिएगा आपको genuine update मिल जाएगा कुछ दिन अफट किजिए अगर आपके phone में जादा bug है तो ही आप इस चीज को try किजिए बरना आप रहने दीजिएगा क्योंकि यहाँ पर जो है एक cause है आपको हो सकता है कुछ और bug भी मिल जाए ऐसा करने से क्योंकि अभी तक मी ने जो है officially इस update को देना start नहीं किया है तो बस friends मैं आपको इतना ही कहना चाहूँगा मैं जो है एक experiment कर रहा हूँ आप सभी को बताने के लिए जो bug fix हुआ है कि नहीं तो जल्दी से आप मैं जो अपने system को update कर लेता हूँ तो यहाँ पर देखते है 89 MB का update है तो मैं जल्दी से इससे update करके आपको दिखा देता हूँ क्या-क्या bug fix हुआ है और friends मैं बता दू जिन सभी का Oreo का update नहीं है अभी भी 4 Nougat पे चल रहा है उनका Oreo update जो आएगा वो bug fix होकर आएगा जहाँ फ्रेंट्स तो इस वज़से आपको tension लेने वाली बात नहीं है आपको जो update मिलेगा वो करीब 1 GB से उपर का update होगा क्योंकि वहाँ पर bug fix का update भी add होगा तो और Oreo का update भी add होगा इस वज़से आपको 1 GB से उपर का update जो है मिलेगा और यहाँ पर जिनका Oreo update हो गया है उनका scale 89 MB का update मिलेगा जो कि अब भी मेरे phone में है क्योंकि मेरा phone Oreo में update हो चुका था तो फ्रेंट्स यहाँ पर मेरे system जो है update हो चुका है अब मैं अपने phone को restart करूँगा और इस system को install करूँगा तो इससे restart कर देता हूँ और यह automatically install ले लेगा तो फ्रेंट्स फोन जो है update हो चुका है जिसके आप यहाँ पर देख सके Android security patch level एक जन्वरी 2018 शो कर रहा है और यहाँ पर काफी सारे bug problem fix किये गये हैं जहाँ अगर मैं notion panel को नीचे करता हूँ तो यहाँ पर आपको HD का notion show करता था पहले अब जो हट चुका है और आपका HD का notion आपके network के bugle में मिल जाएगा साथ साथ यहाँ पर network से related काफी सारे issue थे मेरे phone में issue था मैं SIM 1 में अगर जियो के SIM को insert करता था तो यहाँ पर मेरा call वगयरा नहीं जाता था अगर मैं जो फोन को एक दो घंटे तक इस्तिमाल नहीं करता था अब यह problem solo हो गया है और मैं देखते हैं अपने जो जियो के SIM को one SIM में लगाया हूँ और मुझे अभी तक कोई भी problem देखने को नहीं मिला साथ-साथ यहाँ पर आपका auto on, hotspot या फिर bluetooth वगयरा हो जाता था वो problem भी sort out हो जगा है और यहाँ पर miss call problem भी sort out हुए है पर फिर भी कुछ bug इसमें रह गया है अगर यहाँ पर आपका screen on है और आपको कोई miss call देता है जैसके यहाँ पर मेरा screen on है और मैं अपने phone में miss call दे लेता हूँ यहाँ पर देखते हैं call आ रहा है और मैं इसे miss call कर लेता हूँ तो उसके बाद देखें आपको मिस कॉल शो होगा जहां फ्रेंट्स तो यह एक बग है और साथ साथ अगर आप अपने डाइलर में जाएंगे तो आपको सब भी कॉल वगेरा मिस कॉल नजर आएंगे जैसे कि आपको देखते हैं मैं कॉल वगेरा दिखा रहा हूँ आपको तो यह सारे के सारे आपको मिस कॉल नजर आ रहे हैं हाला कि मैंने इसमें काफी सारे कॉल वगेरा किये थे और कुछ मिस कॉल आये थे पर काफी सारे कॉल मैंने किये थे तो यह भी मिस कॉल शो हो रहे है नासे प्र निन बाटेट है को यहां पर आपको फास चार्जिंग कर दिया जाए कर दो है इसे वज़ें को फॉन भॉन हो के यहां वाजने का कुछ बॉससरी आपके फोन में इस्व कर रहे होंगे। next update में हो सकता है fast charging का support आपको दे दिया जाए तो अभी फिलाल के लिए fast charging को हटा लिया गया है और friends अगर आपका application वगेरा open होने में जो है late लगाता था तो अब जो है इस bug को भी fix कर दिया गया है इस update में आपका application वगेरा काफी जल्दी open हो गया है आप यहां पर देखते हैं मैं कोई भी application open कर रहा हो काफी जल्दी open हो रहा है तो यह bug जो है fix कर दिया गया साथ-साथ यहां पर अगर जो है आप fingerprint को swipe करके नोटिशन पैनल को अगर नीचे करना चाहते थे तो यह option आपको audio में देखने को नहीं मिलता था पर इस update के बाद आपको यह option भी देखने को मिल जाएगा आपको settings पे आना है, system पे आना है, language एन input पे आना है, advance पे आना है उसके बाद यहां पर जिस रिस के option में आपको मिल जाएगा swipe fingerprint for notification, तो यहां पर आप इसे on कर दिजएगा तो आप जए fingerprint से अपने notification को नीचे कर पाएगा तो यह option आपका enable कर दिया गया है, जो कि काफी अच्छी बात है और friends काफी सारे bug fix नहीं हुए है, हलाकि मेरे phone में कुछ-कुछ bug fix नहीं हुए है मैं आपको बता देता हूँ, मैं यहां पर कुछ application open करता हूँ, आपके सामने जिसके आप यहां पर देख पा रहे होंगे और मैं अगर recent tab पर tap करता हूँ, तो यहां पर सारे application दिखाने चाहिए, पर वो जो है show नहीं हो रहे है तो यहां पर recent tab जो है work नहीं कर रहा है, तो यह bug problem अभे भे इस phone में है मेरे phone को जो है अब restart करना पड़ेगा, उसके बाद ही जो है यह problem sort out होगा तो यहां पर मैंने अपने phone को जो है restart कर दिया है, अब देखते हैं यहां पर जो है problem sort out हो चुका है और अब जो है recent tab काफे अच्छे डंग से work कर रहा है, even पहले यह चीज नहीं कर रहा था और friends यहां पर picture in picture mode का भी bug problem आपको वैसे कर वैसा देखने को मिलेगा, यहां पर भी कोई shot out या फिर fix नहीं हुआ है जो है, यहां पर मैं google chrome को open कर लाता हूं यहांपर देखते है youtube open है और मैं यहां पर play करता हूं video और इसे full screen करता हूं यहांपर मैं full screen कर लिया हूं और अगर इसे picture and picture mode करने की कोश्च करता हूँ तो देखते हैं नहीं हो रहा है तो यहाँ पर YouTube नहीं हो रहा है अब मैं इसे desktop mode में करता हूँ तो यहाँ पर मैं इसे desktop mode में कर देता हूँ और उसके बाद इसे picture and picture mode करता हूँ तो यहाँ पर मैं zoom out कर लेता हूँ उसके बाद picture and picture पिक्चर मोड करता हूं तो यहां पर देखते हैं पिक्चर मोड ओपिन हो चुका है यहां पर वीडियो फ्ले हो रहा है अब मैं इसे पिक्चर मोड करने की कोश्च करता हूं तो यहां पर देखते हैं अभी भी नहीं हो रहा है इवेन मैं यहां पर से करता हूं उसके बाद हो option हटा लिए गया मैं settings पर आता हूं app and option पर आता हूं advanced पर आता हूं special app पर और यहां पर picture in picture mode पर आता हूं और यहां पर देखते हैं google map का option यहां से हट चुका है जिए हम friends यहां पर picture in picture mode से आपका google map का option हट चुका है तो maybe हो सकता है मैंने framework को clear करके update लिया है इस वाई से कुछ bugs problem मेरे phone में रह गया हो तो इसी वाई से मैं आपको बोलूँगा आपका जब तक normal OTG update नहीं आ जाता है तब तक आप update मत कीजिए framework को clear करके अगर आपके phone में ज़्यादा problem है तो ही आप कीजिए वरना आप मत कीजिए क्योंकि कुछ bugs जो है रह जाएंगे तो friends आशा करते हैं आप सब भी को मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो please like शो और subscribe कर न मत बुलेगा साथ ही साथ इस phone से related कोई भी question या फिर कोई भी कोई रही हो आप नीचे comment section में comment कर सकते हैं मैं जरूर्स का reply दूंगा तो friends मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में ने content के साथ तब तक लिए टाटा बाई बाई और यूँ हसते रहे हैं मुश्कुराते रहे हैं और बने रहे है आरजे टेक्निकल्स के साथ